इस वीडियो में आप लोगों को बताने वालो है कि कैसे आप यूटुब शॉट्स बनाएंगी किसी भी यूटुब वीडियो को यूज़ करके और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करना है तो यूटूब पेज को ओपिन करते हैं और वीडियो में आगे बढ़ते हैं इसी तरह यूटूब शॉट्स बनाने के लिए आपको एक टॉपिक का सेलेक्शन करना होता है जिसे हम लोग नीच बोलते हैं फर एक्जांपल मैं चाहता हूँ यूटूब शॉट्स बनाना लग्जरी कार पर कि लग्जरी कार हो जिस पे 25 या 30 सेकंड का एक छोटा सा शॉट्स बना सकूँ तो अगर मैं search box पे type करता हूँ shots और car type करके मैं इसको enter करता हूँ तो आपको जो result मिलेगा shots वह cars related मिलेगा मैं सिर्फ आपको अभी example दिखा रहा हूँ अगर आप चाहते हो कि इस example को skip करना तो description box से मैंने time stamp दिया है आप उसको use करके video में आगे बढ़ सकते हैं तो मैं इस वीडियो को प्ले करके देखता हूँ, इसका साउंड नहां से दिखता हूँ बुगेटी कार स्केटस, हैस्टैक शॉट्स अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इतना एजी है इस टाइप का शॉट्स को बनाना, तो मैं सर्च करता हूँ, यहाँ पे सिंपली फरारी और जो Ferrari का जो official page है उस पर हम लोग visit कर लेंगे Ferrari का जो official page है वहाँ से हम लोग एक वीडियो को download कर लेते हैं download कैसे करते है YouTube वीडियो वो आपको पता ही होगा अगर नहीं पता है तो यहाँ पर मैं जल्दी से आपको download करके दिखाता हूँ कैसे हम लोग download करते हैं कोई भी एक वीडियो को select करके हम लोग download कर लेते पहले इसको मैं यहाँ से open करता हूँ और शेयर लिंक पर जाएंगे लिंक को copy करेंगे इसको close करेंगे इसको post करते हैं यहाँ से और आपको type करना होगा यहाँ पर save from.net इस पर click करेंगे download YouTube videos for free पर click करेंगे और यहाँ पेस को ला करके paste करते हैं यहाँ से download करेंगे तो यह हमारा download जो है start हो जाएगा इसको click करने के बाद आपका जो download dollar file है यहाँ साब इसको save कर सकते हो तो मैं इसको यहाँ पर save कर लेता हूँ तो हम लोग इस video को use करने वाले अपने shots के लिए और सबसे अच्छी बात है कि आपको copyright का strike भी नहीं आएगा क्योंकि आप Ferrari का videos को use करके उनके लिए free में advertisement का काम कर रहे हो तो बहुत ही low chances है कि आपको video strike आएगा तो video download होगी है next step आपको एक new tab open करके canva को open कर लेना है जिसका link मैंने आपको description में डाल दिया है canva open होने के बाद आपको यहाँ पर type करना होगा tiktok videos क्यों tiktok videos type करना होगा क्योंकि हम लोग tik tok videos को format है उसको use करने वाले यहाँ पर उसके बाद आपको यहाँ पर click करना होगा create a blank tiktok video नया tab खुलेगा जहाँ पर आपको format देखने को मिलेगा तो simply आपने जो भी वीडियो डाउनलोड किया होगा, यहां से आप इसको अपलोड कर सकते हो, अपलोड मीडिया को select करके, या फिर आप drag and drop कर सकते हो, तो मैं drag and drop करके अपने वीडियो इसको यहां पे लिया आता हूँ, उसके बाद जो भी editing करना होगा, वो आप देख सकते हो साथ में, तो हम लोग एक 25 या 30 सेकंड जैसा वीडियो बना रहे हैं, तो इसको हम लोग यहां तक चलने देते हैं, एक चोटा सा वीडियो बनाने के लिए, मुझे लगता है कि 24 सेकंड इस इनफ, तो यहां पे वीडियो को एकर select करूँगा, मैं और इस नहां split करूँगा, तो यह दो पार्ट में divide हो जाएगा, इसको मैं select करके यहां से delete कर लेता हूँ, और यह हमारा जो इतना पार्ट में वीडियो यह बस इतना ही चाहिए मुझे, next इसका हम लोग resize करेंगे, इसको पकड़ करके यहां से इस तरह से और इसको यहां से इस तरह से, बाकी के साथ भी same करेंगे, अब यहां से मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, तो कुछी इस तरह से आपको दिखे का वीडियो, प्लस अभी क्या करते है कि इसको जो background इसका भी color को अम लोग black कर लेते हैं, वीडियो के साथ साथ दो चीज़ आप बिल्कुल भी add करना मत बूलना अपने shots पे एक तो इसमें आप heading या text को ज़रूर add करना दूसरा इसमें subscribe बटन का options को ज़रूर add करना ठीक है, कैसे करते हैं, वह मैं दिखाता हूँ, जैसे मैंने text पे select किया और add heading पे अगर मैं click करूँगा जहाँ पे तो मुझे heading का option दिखाएगा, यहाँ पे हम लोग type करेंगे subscribe, इस subscribe बटन को हम लोग add कर लेते हैं यहाँ और इस तरह से मैंने subscribe बटन को add कर लिया, अब मैं आपको पुरा वीडियो को play करके दिखाता हूँ, तो कुछ इस तरह से आपको final वीडियो देखने को मिलेगा, आप देख सकते कि Ferrari मैंने जो add के अदा पूरा वीडियो पे applied है और subscribe बटन सिफ इस वाले portion पे applied है, आप जाज इसको download कर सकते हो, download करने को option आपको जहाँ से मिल रहा होगा, download करने बाद आप इसको YouTube पे upload कर सकते हो, आपको copyright नहीं आएगा, तो कितना easy है YouTube Shorts बनाना, वो मैंने आपको Canva को use करके दिखा दिया है, तो आप इसको use करके एक अच्छा सा Shorts बना सकते हो अपने YouTube चैनल के लिए, फिलाल वीडियो को यहीं पेंट करते हैं, वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को like जरूर करना, और चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe जरूर कर लेना, तब तक के लिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में,